अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आपकी सुबह और गुड मॉर्निंग इस फूल के साथ करती हूँ। हमेशा इस फूल की तरह आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ और रंग भरे रहें। बारिश के मौसम में अक्सर सीमेंट जम जाया करती है, उसका भी यूज़ कर लिया है, फोड़ लिया है। तो फोड़ने के बाद ये जमा हुआ part as a stand use कर लेंगे और जो बची हुई टूटी फूटी सीमेंट जमी हुई मिली है उससे ये प्यारा सा प्लांटर तैयार कर लेंगे कुछ फ्रेश सीमेंट मिलाकर। और ये प्लांटर मैंने इस जमी हुई सीमेंट से ही बनाया है और तैयार की है एक ब्रिक, उस पर पाइप सेट कर दिया है ताकि हैंगर प्लांटर भी हम इस पर तैयार कर सकें। बॉटल या कोई भी आप कील लगाकर इस पर हैंग कर सकते हैं। तो ये सीमेंटेड ब्रिक है, जम गई है, सूख गई है। इस तरह से मैंने और भी ब्रिक्स तैयार की है। स्टैंड भी इस पर रख सकते हैं आप, बॉटल और छोटे-छोटे से प्लांटर, और या फिर हैंग कर सकते हैं इसके पाइप पर। इसलिए ही मैं इसको बनाना पसंद करती हूँ। वैसे भी सीमेंट फेंक जाती तो यूज़ तो करना ही था। पुरानी फोड़ी हुई सीमेंट में थोड़ी मोरंग और फ्रेश सीमेंट ज़्यादा सी थोड़ा मिला ली और बॉल बनाते हुए नीचे बेस बनाया है, उसके किनारे किनारे पर इन बॉल से ये cement pot planter तैयार किया है और भर दी है इसमें किचन वेस्ट और मिट्टी, कंपोस्ट बनती रहेगी। सीमेंट फेंकनी ना पड़े इससे तो अच्छा था कि प्लांटर बना लेते। और देखिए इसका रिज़ल्ट कितना प्यारा है, तैयार हो गया है हमारा प्लांटर। सीमेंट बॉल से प्लांटर बनाना मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया है, इसलिए इसका वीडियो लॉन्ग ना हो। तो वो पैटर्न किस तरह से बनाने हैं cement pot planter, आप हमारे पिछले वीडियोस पर जाकर चेक कर सकते हैं। इस वक्त तो ये एंजॉय कीजिए नया नया सा प्लांटर जो बहुत ही चौड़ाई में अच्छा है और अभी प्लांटर ग्रो नहीं किया है, आगे करेंगे इंशाल्लाह इसमें। और इस पर पड़ती हुई सूरज की रेजेस देखिए कितनी प्यारी सी लग रही है। सुबह सुबह इन फूलों के पास, पत्तियों के पास बैठकर सनराइज़ देखना, उसकी रेजेस देखना, हल्की फुल्की धूप लेना कितना अच्छा लगता है। ये तो तब आप फील कर सकते हैं जब आप अपने गार्डन में बैठते हैं। तो plants ग्रो कीजिए, छोटा सा ही सही, अपने एनवायरनमेंट को बड़ा प्यारा सा बना लीजिए और ये आपके लिए भी अच्छा है। तो फिर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह।